हेलो दोस्तों, कैसे आप सब। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आप सब बिल्कुल ठीक से होंगे। तो जैसा कि देख रहे हैं मेरे पीछे ये हमारे साइड है जो कि अब पूरे तरीके से फाइनल हो चुकी है, जो थोड़े बहुत सफाई के काम बाकी हैं। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ अंदर के, ये पूरे बाहर के बाहर से आप पूरे फुल लोकेशन देख सकते हैं आप कितने खूबसूरत तरीके से इस घर को, इस बिल्डिंग को डिज़ाइन किया गया है। लाइट से, जो कि लाइट से डेकोरेशन की गई है, जो कि हमने यहाँ पर लाइट के काम किए हुए हैं। ये आप जो सारे लाइट देख रहे हैं, जो लाइट जल रही है, ये सारे लाइट हमने यहाँ पे लगाए हुए हैं। ये पेड़ के लाइट है जो खजूर के पेड़ के नीचे ये लाइट जल रहे हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं इसकी डेकोरेशन, इसका लोकेशन, इसकी खूबसूरती कितने अच्छे तरीके से दिख रहे हैं। नाइट में, रात के समय में बहुत अच्छे और बहुत खूबसूरत दिखाई देते हैं दोस्तों। तो इस वीडियो में पूरा फुल बने रहे। मैं अंदर और बाहर जितने भी काम हुए हैं मैं थोड़े थोड़े करके सब दिखाने वाला हूँ, कैसे कैसे क्या क्या हुए हैं। तो देख सकते हैं आप, पेड़ के बाद ये हमारे स्टेप है, जो दो स्टेप हैं। उसके बाद ये हमारा एम एस डी बी है, जो कि मेन पावर जो खरामा से यहाँ से गवर्नमेंट से जो पावर मिलते हैं इस हमारे डी बी में आते हैं। मैं इसको आपको खोल के दिखा दे रहा हूँ, जिसमें हमारे मीटर लगे हुए हैं और एम सी सी भी लगी हुई है। जैसा कि आप देख रहे हैं ये फोर कोर के वायर जो कि एक सौ बीस के हमने डाल रखे हुए हैं और अस्सी के यहाँ पे केबल लगे हुए हैं। तो ये केबल आप आसानी से देख सकते हैं। ये हमारा मीटर है और एम सी सी भी है। एक तरफ से ये जो ब्लैक कलर के हैं ये इनपुट है जो कि गवर्नमेंट के तरफ से दी जाती है, आर वाई बी यहाँ पे लिखे हुए हैं। और ये हमारे एक आउटपुट है जिसमें मीटर के सब सिस्टम लगाए हुए हैं। और नीचे में ये आप देख सकते हैं बॉक्स जो कि यहाँ पे डाटा के लिए, ओरिडो के लिए इस्तेमाल किया जाता है, वो बॉक्स है। यहाँ पे ये खुदाई चल रही है ओरिडो कनेक्शन लाने के लिए। तो ये आप वॉल लाइट देख सकते हैं। वॉल लाइट के बाद ये फ्लोर लाइट आप देख सकते हैं, एक तरफ इसकी रोशनी वाली ये हमारी फ्लोर लाइट लगी हुई है। उसके बाद ये स्टेप में कोप लाइट लगाए हुए हैं हमने, जो कि स्ट्रिप लाइट है। इस तरीके से ये सारे कोप में यहाँ पे आउटसाइड में जितने भी लगे हैं सब स्ट्रिप लाइट लगी है। और ये गार्डन लाइट आप देख रहे हैं, ये बाहर में जो लगी थी वही अंदर में लगी हुई है। ये वाल लाइट देख लीजिए, जो कि इस तरीके से हमने यहाँ पर वाल लाइट की डेकोरेशन की हुई है। और ये हमारे गार्डन के दो, इस जैतून के पेड़ में ये दो गार्डन लाइट लगी हुई है जो कि स्टैंड लाइट है। और ये आप सामने देख रहे हैं जो कि कोप लगे हुए हैं ताकि वाल पे कोप दिखाई दे। इस तरीके से यहाँ पे हमने काम किया हुआ है ताकि रात में अगर लाइट ये जले तो बहुत खूबसूरत तरीके से दिखे और वाकई में बहुत अच्छे और बहुत खूबसूरत दिखाई दे रहे हैं। आप वीडियो में आखिर तक बने रहें, मैं एक एक करके बाहर से अंदर तक आपको सारे चीज़ दिखाने वाला हूँ ताकि आप देखकर आसानी से समझ सकें। और एक चीज़ मैं बता दूँ, जो लोग यहाँ पर आने वाले हैं अगर काम करने के लिए, तो वो इस तरीके से उनको काम करना पड़ेगा और इस तरीके से वो आसानी से देखकर इस तरीके से काम कर सकते हैं। हम यहाँ पे हर चीज़ के वीडियो बनाते हैं जो कि इलेक्ट्रिकल के हवाले से होता है, तो आप वीडियो में हमेशा बने रहें और हर वीडियो को वॉच करते रहें ताकि जो भी आपको आपके लिए वीडियो हो वो आपको अच्छे तरीके से देखकर समझ में आ जाए और देखकर समझ में आने के बाद आप अच्छे तरीके से काम कर लें। ये हमारे देख सकते हैं आप डोर, जिसको हमने पावर दिया हुआ है, ये ऑटोमेटिक रिमोट से ऑन ऑफ होते हैं। और ये हमारे बाहर के एरिया हैं जो कि हमारा जहाँ पे लोकेशन है, जो हमारी साइट है उसका फ्रंट साइड है ये, जो कि अभी पूरे तरीके से खाली है। आगे की जगह पूरी ज़मीन खाली पड़ी हुई है और ये छोटे-छोटे गार्डन बनाए गए हैं। अब मैं आपको देखिए दोस्तों अंदर लेकर आ गया हूँ ताकि आप अंदर का नज़ारा देख सकें। तो देखिए ये हमारे साथ काम करने वाले लोग ये आपके झूमर लाइट लगा रहे हैं, जो कि ये झूमर सेट कर रहे हैं। इस तरीके से ये फूल वाले झूमर हम सेट करते हैं। पहले झूमर को लटका दिए हैं, उसके बाद इसमें हम ये एक एक करके फूल को लगा रहे हैं ताकि हमारे झूमर जिस तरीके से जिस लोकेशन पे आया है जैसा आया उस तरीके से लग जाए। और जैसा कि देख रहे हैं ये भी दूसरे साइड भी एक आदमी लगा रहे हैं और इसमें हमने लाइट वाइट लगा के इसको ओके कर दिया है ताकि लाइट जलती भी रहे और हमारा काम भी चलते रहे। ये थ्रेड पे है दोस्तों, मैं बता दूं, और इसको बस हैंगिंग करके थ्रेड हम टाइट कर करके इसमें जो फूल दिखाई दे रहे हैं आपको, वो फूल हमने यहाँ पे लगाए हुए हैं ऊपर से। ये गोल्डन कलर के हैं। इसमें आप देख सकते हैं ये झूमर, इसमें स्पॉट और कोप सारे लाइट लगे हुए हैं। आप लोकेशन लुक इसका आप अच्छे तरीके से देख सकते हैं, कितने अच्छे लुक दिखाई दे रहे हैं।
तो यहाँ पर दोस्तों मैं बता दूँ, बहुत अच्छे तरीके से यहाँ पे काम किए जाते हैं और अच्छे लुक दिखाई दिए जाते हैं। तो देख सकते हैं ये ग्राउंड फ्लोर है। ग्राउंड फ्लोर का हमारी ये जो बी डी डी बी है, इस तरीके से हमारी डी बी ड्रेसिंग करने के बाद इसको फुल कंप्लीट बंद कर दिए हुए हैं। बंद करने के बाद ये बगल में आप टाइमर देख रहे हैं, जो कि आउटसाइड में आप लाइट देखे होंगे, फ्लोर लाइट, गार्डन लाइट और कोप लाइट सारे लगे थे, वो सब इसमें इस टाइमर से चल रहे हैं। और ये हमारी बस बार जिसको हम एम एस डी बी बोलते हैं, वो एम एस डी बी है। और उसके बगल में ये ठीक सी सी टी वी कैमरे जो हमने लगाए हुए हैं, सी सी टी वी कैमरे के यहाँ पर एल सी डी यहाँ पर मौजूद है। और उसके बगल में ये डाटा रैक है, जो कि इस तरीके से ये डाटा रैक में वाईफाई, टेलीफोन और सी सी टी वी कैमरे के सारे कनेक्शन यहाँ पर लाकर हमने केबल को कनेक्शन किया हुआ है, ताकि हम जो भी कंट्रोलिंग कर सके, जो भी हमारी कोई भी प्रॉब्लम हो हम यहीं से सॉल्व कर सकते हैं। ये हमारे स्टेप देख सकते हैं आप, ये फर्स्ट ग्राउंड फ्लोर से फर्स्ट फ्लोर के लिए स्टेप है। ये बहुत छोटी साइज है दोस्तों, मैं बता दूं, और बहुत ही जल्द इसका काम किया गया है, बहुत जल्दी इसको फाइनल किया गया है। अभी इसमें काम चल रहे थे, फाइनल काम चल रहे थे, उसी में मैंने ये वीडियो बनाई हुई है। तो आप देख सकते हैं, लुक दिखाने के लिए मैं सिर्फ ये वीडियो बनाया हूँ। आप ये लुक देख सकते हैं। ऊपर में सीलिंग में जो कोप लाइट लगे हुए हैं, स्पॉट लाइट लगे हुए हैं, जो ये सामने आप कशफ जो कि कारपेंटर जो काम किए हैं पलाई के लकड़ के, जो आप देख सकते हैं उसमें भी लाइट लगी हुई है। ये हमारे एरिया जो है ब्लैक कलर के जो आप दिखाई दे रहे हैं दे रहे हैं वो हमारे टीवी के एरिया हैं, उसमें टीवी आएंगे, एल सी डी। और ये फर्स्ट फ्लोर की हमारी डी बी है, जो कि इसमें भी देख सकते हैं आप डाटा का केबल खींचा गया है, सी सी टी वी कैमरे का भी है, टेलीफोन का भी है और टीवी का भी है, और ये डी बी भी है, जो कि इस तरीके से ये फाइनल हो चुके हैं। तो मैं सिर्फ फाइनल का आपको डिज़ाइन खूबसूरती दिखाने के लिए मैं वीडियो बना रहा हूँ। और आप देख सकते हैं ये फर्स्ट फ्लोर पे ही जो कि ये ड्रेसिंग रूम है, जिसमें कपड़े वगैरह रखते हैं, मेकअप वगैरह करते हैं। तो ये देखिए मेकअप के लिए ये एक गिलास का वो बनाया गया है, यहाँ पर रख कर आसानी से मेकअप किया जा सके। और साइड साइड में जो आप लाइट देख रहे हैं वो रैक बने हुए हैं जिसमें कपड़े रखने के लिए हैं, जिस रैक में कपड़े रख सके, टांग सके। ये सब कपड़े रखने के लिए, चप्पल जूते रखने के लिए सारे, यानी कि ड्रेस रूम बनाए गए हैं। ये ड्रेस रूम है दोस्तों। इस तरीके से यहाँ पर ड्रेसिंग रूम की डिजाइनिंग होती है, ड्रेस रूम बनाए जाते हैं। हर साइड पे अलग-अलग तरीके से ड्रेस रूम बनाए जाते हैं, कहीं बड़ा कहीं छोटा। और ये हमारा देख रहे हैं सिंक है जिसमें हमने ये light लगाई हुई है, कोप लाइट, गिलास के नीचे बहुत कम जगह में ये हमने light को लगाई हुई है। ये आप सिंक देख सकते हैं। और ये हाथ धोने वोने के लिए ये शावर वगैरह है दोस्तों, इसमें भी light लगी हुई है जिसमें कोप लाइट है, स्पॉट लाइट ऊपर में आप देख सकते हैं। तो ये सिर्फ खूबसूरती के लिए, अच्छे लगने के लिए यहाँ पे डिज़ाइनिंग किया जाता है। तो हमने यहाँ पे, हमारी कंपनी यहाँ पे डिज़ाइन की हुई है, तो हमने यहाँ पर ये इलेक्ट्रिकल का काम इलेक्ट्रिकल का काम करके यहाँ पे लाइट वाइट लगाए हुए हैं। और ये देख सकते हैं आप पेंट हाउस का जो कि चैनल लाइट लगे हुए हैं, जो प्रोफाइल लाइट बोलते हैं जिसको, इस तरीके से एक एक गैप देके ये एंगल में हमने लाइट को फिक्स किया हुआ है। आप इसकी खूबसूरती को देख सकते हैं कितने कितने अच्छे तरीके से ऊपर से ये light दिखाई दे रहे हैं। और ये हमारे पेंट हाउस के आउटसाइड के हैं, जो कि ये पानी के लिए टंकी है जो जिसमें चीलर लगाए हुए हैं पानी को ठंडा करने के लिए, और दो हीटर हैं जो कि पानी को हीट करने के लिए यहाँ पर सारे सिस्टम लगाए गए हैं ताकि पानी ठंडा भी मिले, गर्म भी मिले, जो चाहे यूज़ कर सकते हैं, नॉर्मल भी मिल सकते हैं। और ये फिर ये वॉल लाइट है जो कि छत पे आ, कम हाइट में फोर्टी फाइव फिफ्टी में लगाए हुए हैं हमने लाइट। तो आप ये देख सकते हैं सिर्फ नीचे की तरफ इसकी फोकस जो जा रही है वो दिखाई दे रही है।